Hey guys, welcome back my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। आज की वीडियो में आपसे ये बात करने वाले हैं कि जो UGC NET का एग्ज़ाम 2023 का कब हो सकता है, कब होने वाला है। ये एक ऑफिशियल नोटिस है nta की तरफ से जो 15 दिसंबर 2022 को लॉन्च किया गया था, जिसके अंदर nta ने किया क्या है कि nta जितने भी एग्ज़ाम लेता है उन सभी का एकेडमिक कैलेंडर आपको दिया गया है, जिसके अंदर आपको ये बताया है कि कौन-कौन से एग्ज़ाम रेगुलर एडमिशन के लिए होते हैं, उनकी डेट शीट दी गई है। उसके हिसाब से ही हम इसमें आपसे कुछ बातें आपको बताने वाले हैं कि एग्ज़ाम आपका कब हो सकता है। सबसे पहले मैं डेट शीट को बात करते हैं तो पहले नंबर आपको बताया गया है जेई, जो जेई जॉइंट एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, जिसमें आईआईटी एनआईटीज़ के अंदर बीटेक एमटेक के एडमिशन्स होते हैं। उस एग्ज़ाम्स की बात कर रहा तो वो एग्ज़ाम आपका जनवरी फरवरी में होने वाला है। साथ में हम बात करें ये बाकी एग्ज़ाम आपके अप्रैल में होने वाले हैं, इसका सेकंड फेज़। और आईसीआर का एग्ज़ाम है जो एग्रीकल्चर के लिए है वो आपका अप्रैल में होने वाला है। नीट का एग्ज़ाम आपका मई में होने वाला है। और जो सीयूईटी जो एग्ज़ाम लास्ट बार जब नेट का एग्ज़ाम इसके कारण दो महीने आपका पोस्टपोन हुआ था, ये एग्ज़ाम आपका मई में होने वाला है। तो अगर इसके अकॉर्डिंग हम ये बात करें तो अभी तक ना तो आपके एप्लीकेशन फॉर्म की कोई पता पता कि कब आने वाले हैं, और साथ में इस शेड्यूल को देखते हम ये बता सकते हैं कि आपके बीच मार्च का समय बच रहा है या जाके जून में ही आपका एग्ज़ाम होने वाला है, क्योंकि nta के पास पहले से जो डेट शीट दी गई है उसके हिसाब से अभी मई तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो सकता, ये इसके अंदर आप देख सकते हैं। क्योंकि लास्ट टाइम सीयूईटी के एग्ज़ाम को लेकर भी आपका एग्ज़ाम दो बार पोस्टपोन हुआ था, तो आप ये मानकर चले कि आपका एग्ज़ाम है वो एक मई मतलब जून में ही हो सकता है। इससे पहले अगर कोई भी अपडेट आपके पास आती है तो हम आपको बता देंगे। बाकी आपको पता ही है कि बार बार nta एग्ज़ाम्स को लेकर पोस्टपोन करता रहता है। पिछले तीन सालों से ऐसा हो रहा है कि साल में एक एग्ज़ाम हो रहा है। अगर इस बार जून में एग्ज़ाम होता है तो आपका नेक्स्ट जो साइकिल है वो अच्छे से हो जाएगा। तो आप अपनी तैयारी बनाए रखें, क्योंकि नेट का लेवल है वो एग्ज़ाम का काफ़ी अच्छा हो चुका है। लगातार तैयारी ना करने की वजह से हर बार बच्चे रह जाते हैं, इसलिए आपके पास अच्छा खासा समय है। नया साल से नई तैयारी शुरू की और आपके पास कम से कम चार पाँच महीने हैं जिसके अंदर आप जेआरएफ क्रैक करके अगले सेशन में पीएचडी में एंट्रेंस ले सकते हैं। तो ऐसी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you so much.